So welcome friends, आज के इस वीडियो हम सिखेंगे Adjoint of a matrix with the help of trick पहले हम order 2 के matrix का Adjoint निकालना सिखेंगे उसके आद बढ़ेंगे order 3 की और तो यहाँ पे जो आपके matrices दिख रहे हैं यह order 2 के हैं 2 cross 2 means 2 rows 2 columns ठीक है तो फिर उसके आद बढ़ेंगे 3 rows 3 columns की और पहले मैंने वीडियो बनाई थोड़ा सा गड़बड़ी हो गई थी उसके वैसे मैंने वीडियो भी दुबारा बना रहा हूँ तो कुछ गलत हो गया था उसमें तो इस पर कोई गलती नहीं होगी So let us start तो पहले तो आप देखिए A आपका एक matrix given है तो इसका आपने adjoint निकालना है तो सीधे-सीधे आपका है ज्यादा अपने दिमाग लगाना नहीं इसमें adjoint of A अगर हमने पहले आले question को solve करना है तो इसका जो main diagonal है principal diagonal के जो element है इनको आप interchange करेंगे पहला step तो interchange कर दीजे minus B आ जाएगा और C की जिगह पर minus C आ जाएगा as you can see over here ठीक है यह आपका adjoint of A आ गया तो वैसे adjoint of B आप निकाल सकते है adjoint of matrix B आपके सामने में है तो आप diagonal elements को interchange करा दीजे 4 means main जो diagonal आपका ही यहाला यह interchange हो जाएगी और जो बाकी दूसरा जो diagonal है that means off diagonal बोलते हैं इसको इसके elements को वैसे रहने देंगे जहांपे but sign change कर देंगे 2 का minus 2 बन जाएगा और minus 3 का plus 3 बन जाएगा यह आपका adjoint of B आ चुक है ठीक है अब बढ़ते हैं 3 cross 3 matrix की और आप देख रहे हैं अगला आपका adjoint of a matrix यह आपका order 3 का है matrix 3 cross 3 ठीक है इसका adjoint आप कैसे निकालेंगे तो सबसे पहले आपने क्या करना है जो matrix है इसको as it is लिग दीजिए 0, 1, 2 उसके बाद आए आपका 1, 2, 3 उसके आदा है 3, 1, 1 जैसा था वैसा है लिग दिया आपने matrix को उसके आच जो इसका row 1 है आप देख रहे हैं आप है row 1 row 1 यह आपका होगया row 2 ठीक है इसको last में आप नीचे में सबसे नीचे में इनको दूबार repeat करवाज़ने है 0, 1, 2 यह row 1 repeat होगया और row 2 को भी repeat करवाज़े 1, 2, 3 उसके बाद जो अब नया arrangement जो बना आपका इसका पूरा जो नया arrangement बना हुआ है इसमें जो आपका यह आपका column 1 है and this is column 2 for the new arrangement तो इसको भी आप last में means right hand side की तरफ को last में यहाँ पर repeat करवादीजिए 0, 1, 3, 0, 1 and here row column 2 के आपका 1, 2, 1, 1, 2 यह आपने repeat करवादी है इसके आपने delete करदेना है पहली जो row आई है आपकी first row and first column को delete करदेना है हटा देना है अब जो बचा है इसको solve करना है आपने determinant values निकालनी की अलग-लग जैसे आप यहाँ देख रहे है पहली determined value यहाँ ऐसे आएगी 2, 1, 2, minus 1, 3, 0, 3 तो 2, 1, 2, 2, 2, minus 3 what you are getting? minus 1 ठीक है तो यहाँ पर आपका आई है minus 1 minus 1 आ जाए गई ठीक है उसके बाद अगला जो आपका determinant है इसकी determinant value निकाल लेजे 3, 3, 0, 9, minus 1 9 minus 1 क्या होता है? 8 लेकिन इसको आप row के इसाप से लिखेंगे कॉलम में लिखेंगे नीचे में लिखेंगे आप 8 कॉलम 1 में हलाकि row 1 को आप solve करों यहाँ पर लेकिन कॉलम 1 पर इसको लिखा जाएगा ठीक है अब उसके बाद अगला 1, 1 जा 1, minus 3, 2, 6 तो 1, minus 6 कितना होता आपका? minus 5 तो यहाँ पर जाएगा ठीक है अब उसके आद आप second वाले में बढ़िए तो 1, 2 जा 2, minus 1 2, minus 1 क्या होता आपका? 1 हो गया ठीक है इसके बाद 1, 0, 0 minus 6 तो 0, minus 6 कितना हो जाएगा आपका? minus 6 ही आ जाएगा ठीक है तो यह आपको यहाँ लिख देने minus 6 column में second column में और उसके बाद 3 बढ़िए 3, minus 0 3, minus 0 कितना जाएगा? 3 इसके बाद लास्ट वाला बचे आपका 1, 3, 3 minus 4 3, minus 4 what you are getting? minus 1 उसके बाद 2 बढ़िए 2 minus 3, 0, 0 2, minus 0 what you are getting? 2 2 ठीक है न? उसके बाद लास्ट पुचा 0, 2, 0 minus 1 2, minus sorry 0, minus 1 कितना हो जाएगा? minus 1 इसका जो मैट्रिस बनेगा आपका यह पूरा यही आपका क्या कहला जाएगा? Adjoint of A Okay Hope you like the video Thank you for watching